आज हम बात करेंगे डेविडेंट्स के बारे में डेविडेंट्स क्या होते हैं डेविडेंट्स क्यों होते हैं डेविडेंट्स पेइंग आउट कंपनीज अच्छी होती है क्या ज्यादा डेविडेंट्स पेमेंट करने वाली कंपनीज कैसे होती है जो कंपनीज डेविडे देती नहीं है, उनके बारे में भी थोड़ी से बात करेंगे, overall ये सारा सिनारियों आप लोगों के सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं, दोस्तों हमने हमारा एप लॉंच किया है इन्वेस्ट अधने.in Google Play Store को विजिट किजिए, वहां से आप लोग हमारा एप डाउनलोड कर सकते हो, उस एप से आप आपका free financial plan बना सकते हो उसके बाद हमारे model portfolios को subscription करना है, या फिर stocks video subscriptions करना है, या mutual fund review subscription करना है, तो वो सारी चीज़े वहाँ पे available है new high ये coupon code अभी भी active है, around 12-27% का discount आपको combo plans पे मिल सकता है, तो जरूर इस चीज़ का अलाब उठाएगा दोस्तों, और हमारी website investment.in को visit किजएगा तो dividends क्या होते हैं, dividends यानि की जो भी company ने earnings कमाई हुई है profit हुआ है company को तो as a shareholder आपको कुछ participation dividend की तोर पे मिलता है, बहुत सारे promoters भी है इंडिया में, जिनका percentage stake काफी ज़्यादा होता है normally वो भी ज़्यादा dividend लेने का कभी-कभी thought process उनका भी develop होता है, कभी-कभी उनको लगता है कि dividend distribution tax pay करके हमने क्यों पैसा लेना चाहिए हाथ में, हम वो earnings को वहीं पर invested रखते हैं तो ये अलग-अलग scenarios होते हैं, तो पहले हम बात करेंगे अभी आप लोगों के साथ कि dividends companies क्यों pay करती है तो ये जो analysis होगा ये भी एक perspective आप लोगों के सामने open करेगा और दूसरा होगा जो companies dividend payout क्यों नहीं करती है तो पहले देखते हैं दोस्तों कि dividend payout कब-कब होता है तो पहला dividend payout तब होता है दोस्तों, जब company को लगता है कि ये जो profits मेरे पास आ रहे हैं, मेरे पास बहुत ज़ादा growth opportunities available नहीं है, कि ये जो पैसा अगर मैं खुद के पास रखोंगा तो ये कहाँ पे invest करूँ, तो कोई option available नजर नहीं आ रहा है तो ये उनको लगता है कि it's better to give that particular amount to its shareholders तो company decide कर दिए कि भाई shareholders को ये पैसा दे दो, ताकि shareholders भी happy रहेंगे कि चलो बढ़िया है, अपने को अच्छा खसा dividend यहाँ पे मिल रहा है, तो ये perspective है कि जहाँ पे growth opportunities available नहीं है या फिर नई investments करने के लिए company के पास कोई ज़्यादा plans available नहीं है दूसरा option क्या हो सकता है company को लगेगा कि भाई मेरे पास हर साल अच्छा खासा earnings मतलब cash flow रहेगा, free cash flow काफी सही रहेगा, तो मुझे कोई ज़रूर नहीं कि मेरे पास यह जो पैसा आ रहा है वो पैसा मैंने investors को देना चाहिए, तो कोई problem नहीं है मेरे पास, क्यूंकि नया cash flow मेरे पास आता रहेगा, जैसे कि FMCG companies को आप लोगों ने देखा होगा, कि वहाँ पे उनको कोई problem नजर नहीं आता, इवन oil marketing companies के बारे में भी आप लोगों ने देखा होगा, अच्छा खसा dividend deal वहाँ पे होता है, तो वो भी एक reason हो सकता है, उनको लगेगा, कि भाई earnings retain करके क्या point है अगर कोई investments करनी भी है तो हम जो नया cash flow आएगा वहाँ से investment कर सकते हैं, तो कोई ऐसा जरूरी नहीं है कि हमें बहुत जादा earnings को retain करना होगा, तो ये दो option हुए कि कभी-कभी dividend दिये जाते हैं, तीसरा option है, जो हमें इंडिया में काफी companies follow करती है, ऐसा लगता है इंडिया में dividends के बारे में psychologically ये काफी positive sentiment होता है, बहुत सारे जो पुराने investors के साथ जिन्हों हमने interactions किये तो उनको dividend काफी अच्छा लगता है उनको लगता है dividend जैसा income नहीं है अगर अच्छे खासे आप लोगों के पास shares है या फिर अच्छे खासे mutual fund units है तो उनको dividend जब आता है इस पर कोई tax नहीं लगेगा और एक टाक्स ना पे करने का एक जो sentiment है इंडिया में काफी strong है बहुत बार हमारे सारे discussion भी करते हमारे investors किसे tax पे नहीं करना है आप कुछ भी करवा दो investment ऐसे plan करवा दो कि tax ना पे करना पड़े तो यह सारा जो है तो यहाँ पे भी एक play out होता है angle क्योंकि companies को लगता है ठीक है अगर थोड़ा बहुत percentage हमने दे दिया as a dividend yield तो कोई ज़्यादा problem होगा नहीं अच्छा कासा earnings हम retain भी कर सकते है reserves अपने company के बढ़ा सकते है आने वाले समय भी अगर investments करनी पड़ी तो वहाँ पे वो पैसा use भी हो सकता है तो यह तीन angle से पहला कि जहाँ पे company को लगता है कि हमारे पास कोई investment opportunities ज़्यादा available नहीं है space available नहीं है तो it's better to give that dividend to investors दूसरा company को लगता है कि regular cash flow बहुत जबरदस्त है अगर कुछ लगेगा भी तो अपने regular cash flow से हम सारी चीज़े manage कर सकते है no need कि हमने बहुत ज़्यादा earnings retain करनी चाहिए और तीसरा angle है जहाँ पे investors को लगता है कि dividend आना चाहिए और उसी sentiment पे companies play out करती है और वहाँ पे demand का atmosphere create होता है stock पे कि इंवेस्टोस लगता है चलो अच्छा dividend देती है company तो we will keep on investing in this particular stock तो यह तीन angle है तो यह रहा जहाँ dividend payout होता है और अब ही देखेंगे कि payout कहाँ पे नहीं होता है companies का payout नहीं कर दिये पहला तो company का payout नहीं कर दिये earnings ही ज़्यादा नहीं है रिटेंड अर्निंग्स जादा नहीं है या फिर accounting वाली earnings है बट actual cash flow जो account में आना चाहिए वो नहीं होता but receivables बहुत ज़्यादा होते तो profitability वहाँ पे नजर आती है बट free cash flow ना होने की वज़े से actual account में पैसा ना आने की वज़े से वहाँ पे payout नहीं हो पाते इसलिए वह वहाँ dividend नहीं देते दूसरी companies कौन सी होती है उनको लगता है भई dividend क्यों पे किया जा इससे अच्छा तो हम जो पैसा retained earnings रहेगा वह वापस business में reinvest करते है business में reinvest करने के वज़े से और ज़्यादा growth अविलेबल हो सकीगी अगर growth वहाँ पे आएगी profits के numbers अच्छे दिखेंगे revenues के number अच्छे दिखेंगे operational efficiency अगर growth होती है तो operating profit margins grow होते हुए नजर आएगा तो यह सारी चीज़े company के लिए काफी अच्छे हो सकती है तो overall normally growth phase में जब companies होती है जहाँ पे बहुत सारे investments उनको करने बढ़ते हैं जैसी के example के तौर पे अगर banking industry के बारे में बात किया जाए कि बहुत सारी ऐसी banks है जो नहीं banks सारी है वहाँ पे उनको लगता है वहाँ एक state में हमें number of branches आने वाले समय में बढ़ाते जाना है तो वहाँ पे capital अच्छा खासा लग सकता है तो वहाँ यह सारी चीज़े use हो सकती है तो यह दो सिनारियो है कि जहाँ profitability है बट accounting में यानि कि पैसा accounts में आया नहीं है तो वहाँ पे dividend payout नहीं होते है और दूसरा जहाँ पे companies को लगता है कि opportunities हमारे पास ही बहुत जादा है शेयर सेल कर सकते है और वहाँ से वो profit booking कर सकते है बट हमारे पास opportunities बहुत जादा available है तो यह सिनारियो हो सकते है तो अभी हम आप लोगों के सामने कुछ examples बताएंगे जहां पे कहीं-कही dividend yield zero है कोई payment नहीं किया आया लास पांच सालों में कोई dividend नहीं दिया गया है investors को but overall profitability की growth काफी सही रही है stock भी काफी उपर गया हुए तो यह सारी discussions हम आप लोगों के सामने लाएंगे तो पहले देखते है ऐसी companies तीन companies के बारे में आप लोगों को बताएंगे जहां पे dividend yield zero percent है बट profit growth अगर आप देखोगे तो आपको लगेगा बहुत ही बढ़िया profit growth और stock market में जो returns आए stock में वो भी काफी बढ़िया है तो पहली company है avenue supermarts तीन साल का अगर net profit growth देखा जाएगा तो 41.01 percent का है 5 year का net profit growth around around same 41 percent का है and dividend yield है 0 percent यानि की avenue supermarts को लगता है कि भाई dividend देने से अच्छा मैं और number of stores यहाँ पे open करता जाओंगा अगर यहाँ पे number of stores और बढ़ते जा efficiency से operational efficiencies increase होती है तो उससे और growth मिल सकती है net profit में growth मिल सकती है तो it's better to reinvest those earnings in that business itself तो यह avenue supermarts का example है दूसरा example है credit taxes ग्रामीन यह जो एक microfinance institution है NBFC है तो इसका भी अगर आप 3 साल और 5 साल का profit देखोगे तो respectively 57 and 81% का 3 और 5 साल का net profit growth है तो यह काफी बढ़िया growth है इसका भी dividend yield अगर आप देखोगे तो 0% है last one year में हमने देखा है more than 100% के returns इस particular stock ने हमें दिया है तो आप लोग समझ सकते हो कि जो promoters है उनको रखता है कि भाई reinvest करना ही सही रहेगा और growth और possible है क्योंकि यह inner way देखा जाएगा तो smaller mid cap stocks है तो growth यहाँ बहुत ज़्यादा available है तीसरी company अगर कोई है तो 3M India MNC company है 75% का promoter का stake है company में अगर promoter चाहे तो अच्छा खासा dividend payout ले सकते है बट promoter is not expecting at all वो बोलने भाई reinvest कर करते रहो और जो reserves है उससे और जादा business growth करने की कोशिश करते हैं तीन साल और पांत साल का जो profit growth है around 19% and 49% respectively है माना कि last 3 सालों में थोड़ा सा slow down यहाँ पे डज़र आया है बट overall अगर longer horizon की हिसाब से दिखोगे तो promoters are quite positive कि यह पैसा reinvest होना चाहिए इस company में भी last 5 सालों में कोई dividend में दिया है dividend yield जो है वो zero है तीनों companies ने कोई dividend payout नहीं कि है last 5 सालों में तो यह examples है कि भाई कैसे उनको लगता है कि high growth kind of companies है यह तो it's better कि reinvest that particular profit जो earnings है वो retain करो उसको invest करो business को growth मिला उससे जा उससे net profit बढ़ेगा net profit बढ़ेगा तो automatically share price भी बढ़ेगी तो investors को through capital appreciation returns दे से तो यह तीन examples होए जहां पे dividend yield 0% कि है अभी तीन examples आप लोगों को बताएंगे जहां पे 5% का dividend yield है और growth के numbers भी आप लोगों के सामने present करने की कोशिश करेंगे वहाँ पे आपको लग सकता है कि overall growth तो ठीक था की है पर फिर भी company इतना जादा dividend payout कर रही है तो क्यों कर रही है तो company को कोई problem नजर नहीं आता उनको लगता है अगर investments करने भी होंगे तो we have enough free cash flows आने वाले समय में जहां से नई investments हो सकती है तो पहली company है NHPC तीन साल और पान साल का अगर profit growth देखा जाएगा तो यह 16-17% का रहा है dividend yield इसकी last year की है 6.11% पर यहाँ पे देखनी जीसी होने के बावजूद around 6.11% की dividend yield है बट stock is down by around 9% तो आप समझ सकते हो जरूरी नहीं की dividend yield बहुत जादा है तो हमेशा stock को price भी वैसे मिलेगा appreciation भी वैसा ही मिलेगा demand वैसी रहेगी अगर investor को लगता है कि overall sluggishness है company के overall business में तो जरूरी नहीं की जादा dividend yield भी stock को संभाल सकती है तो यहाँ पे stock 9% से down है दूसरी company है IOCL Indian Oil Corporation Limited तीन और पान साल का जो growth है वो 16 and 23% है respectively और dividend yield रही है last year की 7.03% की बट stock का जो performance है एक साल में ये भी around 9.2% से down है तो यहाँ आप देख सकते हो IOCL biggest oil marketing company है इंडिया की सबसे जादा इनके पास petrol pumps है बट फिर भी इसके इतनी high dividend yield होने के बावजूद stock ने last one year में negative returns दिये थर्ड company है oil India another PSU 3 years and 5 years का जो net profit growth है वो 21% and 5% है respectively तो 5 साल के हिसा आप से देखोगे तो बहुत जादा earning growth यहाँ पे नजर नहीं आई है बट dividend yield अगर आप देखोगे तो 6.63% की dividend yield है and last one year में ये stock 12% से down है तो आप लोग सम जादा stock का performance नजर नहीं आता है बट कुछ 3-4 example आप लोगों के सामने बताएंगे जैसे की HDFC limited यहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा अच्छा कासा profit growth और sales growth हमने last 5 सालों में देखा है 15-20% की बीच में ये numbers है बट ये company थोड़ा बहुत dividend दे देती है around 0.9-1% का dividend ये company द available है या फिर indexing bank का example लोग वहाँ पे भी 0.44% का dividend yield है तो overall एक sentiment होता है जो investors को लगता है कि थोड़ा बहुत dividend yield आना चाहिए, dividend आने चाहिए companies से तो वो sentiment इंडिया में अच्छी तरीके से manage होता है ये हमने देखा है normally जो index है जैसे की Sunsex होआया निफ्ति हुआ इनका जो average dividend yield है वो between 1 to 1.5% का है यानि कि सारी companies का total average yield अगर देखा जाएगा dividend का तो वो मिला दिया तो around 1 to 1.5% का है तो यही sentiment पे play out करना होता है ऐसा हमारा मानना है so nothing wrong in that expectation है shareholders के आपके तो you should as a promoter as a company you should fulfill the expectations of your shareholders दोस्तों हम आशा करते हैं कि आपको यह dividend related video अच्छा लगा होगा इस पे कुछ queries है आपको या फिर किछ particular stocks के बारे में आपको dividends yield के बारे में कुछ questions है तो आप लोग comment section में लिख सकते हो उस पे हम जरूर उन सारे questions का answer करने की को channel लिखते रही हो दोस्तों और next video तक के लिए मुझे आगया दीजिए जाहिए दे